Good evening Angry Bulls and welcome back to the channel. शायद आपको intraday सीरीज पसंद आ रही होगी और जो मैंने लास्ट वीडियो शेयर करा था बजट वाला, प्रॉब्ली आपको वो भी अच्छा लगा होगा। इन केस अगर आपको कोई भी क्वेरी है उस बजट वीडियो को रिलेटेड तो आ, मैं अपने इंस्टाग्राम का लिंक अपने आ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप वहाँ पे मेरे को पिंग कर सकते हो। और कोई भी क्वेरी है, कुछ भी एडजस्टमेंट्स करनी है, कोई व्यूज़ देने, कोई सजेशंस देने हैं, तो आप कमेंट्स के ऊपर भी शेयर कर सकते हो। मैं कोशिश करूँगा कि मैं क्विकली रिप्लाई कर दूँ उसके ऊपर, ठीक है। सो, आज की ये जो सीरीज है, this is again on intraday series. Intraday में कौन से stocks हैं जो मेरे रडार पे हैं, uh, जो भी लिस्ट रहेगी ये बेसिकली 27 ऑफ JANUARY के लिए रहेगी। एंड uh, कोई भी चेंजेस होते हैं because numbers का गेम है। सी नंबर्स आर इंपॉर्टेंट। ये मत सोचो कि स्पेसिफिकली वो intraday है, नहीं जी मैंने सुबह खरीदना है शाम को निकल जाना है, ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। जब तक वो उस नंबर्स पे टिका हुआ है आपको वहाँ पर अपनी चीजों को मैनेज करके चलना है, ठीक है। सो क्विकली एक वीडियो बनाएँगे जल्दी से जहाँ पे मैं बताऊँगा कि intraday और कुछ पोजिशनल stocks, पोजिशनली बेसिकली मेरे लिए रडार पे कौन से stocks हैं। और सो let's start, ठीक है। पहला है nifty. nifty मैंने आई थिंक अपने लास्ट वीडियो में भी शेयर करा था और मैंने बताया था कि यार एक पर्टिकुलर रेंज पर अगर आता है तो वहाँ पे nifty में uh, जो बाइंग जोन्स हैं वो वैसे कंफर्टेबल बाइंग जोन्स हैं। सो nifty बेसिकली ऑलराइट, सो मैंने लास्ट intraday वीडियो में भी शेयर करा था कि nifty के जो कंफर्टेबल बाइंग जोन्स हैं वो 14,225 से लेकर के 14,145 is the comfortable zone, ठीक है। और आज आप देखो, I mean previous day पर अगर आप देखते हो जो लास्ट डे की क्लोजिंग हुई कि मार्केट एकदम से ऊपर की तरफ खुली, ठीक है, आ, कुछ टाइम ऊपर वहाँ पे सस्टेन हुई जाकर के, एंड फाइनली जो हमने क्लोजिंग मिली वो अराउंड 14,238 में मिली। तो किसी वजह से आ, ये रेंज आता है, so this would be a very good range to enter, ठीक है। आप अगर क्लोजली वॉच करोगे तो एक बीच में एक कैंडल थी जो उस लेवल को टच होकर के भी गई, ठीक है। सो बेसिकली ये जो रेंज है this would be a very good range to enter. मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि अगर इस रेंज में आती है तो यहाँ से एक छोटा मतलब एक फर्दर अपमूव मिल सकता है, बट अगर किसी वजह से नीचे की रेंज अगर टूट जाती है तो वहाँ पे थोड़ा सा कंफर्टेबल नहीं होगा लॉन्ग को होल्ड करना, because जो नेक्स्ट लेवल्स आएँगे वहाँ पर वो थोड़े से ज़्यादा नीचे की तरफ होंगे और इतना बड़ा रेंज में होल्ड करना उसमें थोड़ा सा कंफर्टेबल नहीं होगा। और कुछ लंबे टाइम फ्रेम के जो रेंज है, जो एक ट्रेंड लाइन के ऊपर जो व्यू चल रहा है वो थोड़ा सा मिक्स एंड मैच हो जाएगा। सो उसको बाद में जाएँगे, पहले इस रेंज के अंदर अगर मिलती है तो this would be a correct level, ठीक है।
Next is bank Nifty. Bank Nifty मैंने uh, अपने टेलीग्राम पे पोस्ट करा था, उस टाइम पे मैं वीडियो में नहीं शेयर कर पाया था due to some issues. So bank Nifty भी अगेन बिल्कुल सेम पॉइंट पे चल रहा है। मैंने कुछ एक्सपेक्टेड सिनेरियो बताया था कि बैंक nifty एक एक्सपेक्टेड सिनेरियो में मूव कर सकता है, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या था, तो बेसिकली ये एक एक्सपेक्टेड सिनेरियो था, मुझे लग रहा था कि ये यहाँ से एक अप मूव मिल सकता है, ठीक है। अभी शॉर्टर टाइम फ्रेम के लिए है, लेट्स सी वो किस तरीके से रिएक्ट करता है। और आज अगर आप कंपेयर करोगे nifty और बैंक nifty को, सो nifty थोड़ी सी वीक थी और बैंक nifty फिर भी एक स्ट्रॉन्ग लेवल पे खड़ी हुई थी, ठीक है। सो लेट्स सी किस तरीके से मूव करता है, बट जब तक ये तीस हजार आठ सौ से लेकर के इकतीस हजार का रेंज, अगर वो it is actually a very good range, वो जब तक सस्टेन कर रहा है और वो लेवल नहीं तोड़ता तीस हजार आठ सौ का, तो वहाँ पर अभी सेफ जोन है, लेट से उसको सेफ जोन बोल करके चलेंगे। और अपसाइड मूव कहाँ तक मिल सकती है, ठीक है। अपसाइड मूव मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि एक अपसाइड मूव मिल सकती है thirty one thousand six seventy, ठीक है, और लेवल्स। और उसके बाद जो एक नेक्स्ट अपसाइड जोन मिल सकता है वो मैं एक्सपेक्ट करूंगा 32,065, ठीक है। तो दो लेवल्स पे मैं ध्यान रखूंगा, रादर तीन लेवल्स पे ध्यान रखूंगा, 30,800, ठीक है, और ऊपर की तरफ अगर मैं देखूंगा तो 31,670, और उसके ऊपर अगर, अगर वो thirty, thirty one thousand six seventy के लेवल तोड़ देता है और सस्टेन करता है तो ऊपर की तरफ मैं लेवल पे ध्यान रखूंगा 32,065। ये लेवल्स मेरे रडार पे रहेंगे। नेक्स्ट स्टॉक कौन सा है मेरे रडार पे? Next stock would be Cipla. Uh, एक छोटे टाइम फ्रेम में, ठीक है, uh, इसको हम uh, लेके चलेंगे कि यार एक छोटे टाइम फ्रेम में यहाँ पर इसने uh, एक ब्रेकआउट टाइप का लेवल दिया है, ठीक है, और आज कंपैरेटिवली इसमें वॉल्यूम भी बहुत ज्यादा स्ट्रांग थी, ठीक है। सो CIPLA पहले मैं आपको छोटे टाइम फ्रेम पे बताता हूं, फिर हम उसमें बड़े टाइम फ्रेम पे जाते हैं और वहां पे समझते हैं कि एक्चुअली क्या किस तरीके का मूव मिल सकता है CIPLA में। सो CIPLA बेसिकली ये एक जोन है CIPLA में, ओके, ये एक जोन है CIPLA में जहां पर कि जब इसने ब्रेकआउट दिया, ठीक है, एक लेवल पर था, यहां से इसने ब्रेकआउट दिया, फिर ऊपर की तरफ से नीचे की तरफ एक ट्रेंड लाइन आ रही थी, जिस एक बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल से इसने ब्रेकआउट दिया, ऊपर की तरफ गया। अभी 859 का लेवल मुझे लगता है कि वहां पर आना चाहिए, बट यहां पर आकर के प्रॉफिट बुकिंग आ गई, जैसे लास्ट में मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आई, ठीक है। Right levels to enter would be around आठ सौ उनतीस रुपए से लेकर के आठ सौ अट्ठाईस, आठ सौ अट्ठाईस, आठ सौ उनतीस would be a very level to very good level to enter, ठीक है। uh, एग्जिट जोन्स कहाँ पर एक्चुअली एग्जिट जोन्स होने चाहिए फॉर अल्ट्रा शॉर्ट टर्म। 817 का जोन अगर ये तोड़ देता है तो this would be, uh, uh, let's से, uh, एक लेवल होना चाहिए जहाँ पर कि इसके एग्जिट पॉइंट्स हैं ऊपर की तरफ। सो ऊपर की तरफ 859 और 864 would be would be the numbers to actually watch for. अगर 864 का जोन तोड़ देता है तो वहाँ से जो मूव आएगी वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग मूव आएगी, ठीक है। ये तो हो गए शॉर्ट टर्म के लेवल्स। अब मैं ना CIPLA का एक आ, बड़े टाइम फ्रेम का चार्ट खोलता हूँ और वहाँ पर एक्चुअली देखते हैं कि यार ये CIPLA में हो क्या रहा है, इतनी बड़ी मूव कैसे आ सकती है। सो CIPLA का अगर मैं एक बड़े टाइम फ्रेम पर लेकर के आता हूँ तो CIPLA बेसिकली एक जोन में अगर आप देखो तो वहाँ पर इसको रेजिस्टेंस मिल रहा था और आज थोड़ी सी वॉल्यूम के बाद इसने अपनी एक अपमूव दी है, ठीक है। तो एक्सपेक्टेड जोन्स अगर ये आठ सौ उनतीस के ऊपर जब तक ये सस्टेन कर रहा है तब तक ये वैसे भी स्ट्रांग है, फर्स्ट थिंग। सेकेंडली 865 का जोन अगर ये एक बारी तोड़ देता है तो इसमें बहुत अच्छी मूव मिल सकती है, प्रोवाइडेड ये सात सौ निन्यानवे, मतलब ये अब ये मिड टर्म लेवल्स आ गए थोड़े से, 799 का लेवल अगर ये क्लोजिंग बेसिस पे ना तोड़े तो यहाँ पर जो मूव मिलेगी वो ऊपर की तरफ थोड़ी सी स्ट्रांग मूव मिलेगी। लेवल्स एक्चुअली क्या होंगे, एक बार ये 865 का लेवल तोड़ दे, मैं वहाँ पे एक्चुअल नंबर शेयर कर दूँगा बिकॉज थोड़ा सा कंफर्मेशन भी आ जाएगा कि यार एक क्लैरिटी मिल गई है और क्या स्ट्रांग मूव ऊपर की तरफ मिल सकता है। तो once it actually breaks 865 I will share the numbers, ठीक है। Next stock on my radar would be RELIANCE, ठीक है। सब लोग कह रहे थे यार RELIANCE का रिजल्ट अच्छा आया, गिर गया, क्या हो गया, ऐसा क्या हो गया इसमें, ठीक है। हुआ कुछ नहीं है। देखो RELIANCE ना basically daily short term move जो RELIANCE ने अपना देना था वो दे दिया, ठीक है। बिकॉज रिजल्ट से कभी कभार डिस्काउंटेड होते हैं, अच्छा रिजल्ट आने वाला था, लेकिन जो उसकी रिजल्ट की मूव थी वो हो सकता है मिल चुकी थी। तो बेसिकली RELIANCE में अगर हम इसे बहुत क्लोजली वॉच करते हैं तो RELIANCE बेसिकली एक पोल एंड फ्लैग टाइप का पैटर्न बना रहा है। फ्लैग का कंफर्मेशन कहाँ पर मिलेगा, ठीक है, फ्लैग का कंफर्मेशन बेसिकली इक्कीस सौ रुपए के ऊपर मिलेगा। बट अगर वो 2100 का एक्चुअली ये पोल एंड फ्लैग बना रहा है और यहाँ से 2100 के ऊपर कंफर्मेशन मिल जाता है तो यहाँ से बहुत ज्यादा बड़ी मूव है इसमें, ठीक है। स्ट्रॉन्ग सपोर्ट्स कौन से हैं, 1899 से लेकर के 1890 ऑन वीकली क्लोजिंग, एक हफ्ते की यानी मंडे से लेकर के फ्राइडे की क्लोजिंग अगर 1890 के नीचे होती है तो वहाँ से बेसिकली इसके जो फॉल करने के चांसेस होंगे वो थोड़े ज्यादा हो जाएँगे और हो सकता है कि नीचे ये सोलह सौ, साढ़े सौ, सोलह सौ के लेवल भी दिखा दे। बट जब तक ये 1890 के ऊपर सस्टेन कर रहा है और 2100 के ऊपर ये निकल जाता है तो वहाँ से जो मूव मिलेगा वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग मूव है, ठीक है। सो ऊपर और नीचे की तरफ आपको लेवल्स पे ध्यान रखना पड़ेगा। मूव इन केस अगर ये इस तरीके से मिलता है, आ, ओके, तो यहाँ थोड़ी सी पेंसिल इसमें कम चलती है, अगर ये 2100 के ऊपर अगर निकलता है तो यहाँ पर मूव थोड़ी सी बेटर आएगी, ठीक है, स्ट्रांग मूव मिल सकती है नीचे की तरफ 1890। ओके, सो आज के लिए यही stocks थे जो मेरे रडार पे हैं। एक स्टॉक अगेन, अब देखो मैं क्या कर रहा हूं कि मैं हर 10-15 दिन में एक ऐसा स्टॉक ढूंढ करके लेकर आता हूं जो आ, कह सकते हैं कि एक अच्छी मूव दे सकता है। जैसे मैंने लास्ट टाइम मैंने कुछ स्टॉक शेयर करे थे, सबसे पहला था एक सीक्वेंट, सीक्वेंट साइंटिफिक ऑलमोस्ट सबको पता है कि यार मैंने किस लेवल पे शेयर करा था और वो एक्चुअली आज कहाँ पे जाके खड़ा है, ठीक है। जिन लोगों को नहीं पता वो प्लीज़ मैं वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, आप वो वीडियो देखो। और मैंने रादर उसकी वो सीरीज ही अलग बना रखी, वीकली एनालिसिस करके मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है, वहां पर आप जाकर के देख सकते हो कि यार कौन कौन से स्टॉक शेयर करे और क्या क्या मूव्स मिली हैं, ठीक है। सो सीक्वेंट था, Confidence Petro, again Confidence Petro is still, मतलब उसमें जो अभी स्टीम है वो अभी बहुत ज्यादा बची हुई है अभी भी। एपटेक, ठीक है, एपटेक मैंने अराउंड एक सौ पैंतालीस, एक सौ छियालीस के लेवल पर दिया था, आज वो दो सौ दो रुपये आ गया। और शैल भी दिया था मैंने उससे पहले, तो ऐसे जे एस डब्ल्यू एनर्जी दिया था, तो ऐसे काफी सारे stocks मैंने शेयर कर चुका हूँ। इनिशियल लेवल पे जब मैंने वीडियो बनानी शुरू करी थी तो वहां पे मैंने डेल्टा कॉर्प भी शेयर करा था। सो, uh, काफी सारे ऐसे stocks हैं जो रडार पे REGULAR BASIS पे आते रहते हैं। वैसा ही एक स्टॉक और मेरे रडार पर आया है और सो स्टे ट्यून्ड, वो वाला वीडियो भी जल्दी आ जाएगा। तो लेट्स सी किस तरीके से उसमें वो मिलती है। And thank you so much for watching the video and don't forget to hit this subscribe and like button. Thank you.